तो दोस्तों, इस हेयर स्टाइल को बनाने के लिए सबसे पहले आप सेक्शन निकालेंगे। तो हमने ये बॉक्स सेक्शन निकाला हुआ है, उसके बाद हमने नीचे पोनी बनाया हुआ है और यहाँ पे क्राउन सेक्शन छोड़ा हुआ है। तो ऐसे आपको सेक्शन निकालना है। अब जो क्राउन सेक्शन छोड़ा हुआ है इसको हमने टू पार्ट में डिवाइड करना है। तो ये हमने टू पार्ट में डिवाइड कर दिया है। डिवाइड करने के बाद सेक्शन के अंदर अच्छे से कोम करने के बाद ट्विस्ट करेंगे। ट्विस्ट आप बस सिंगल ट्विस्ट करना है, ज़्यादा ट्विस्ट नहीं करना है, नहीं तो आप लेयर नहीं बना पाएंगे। अब आप देख रहे हैं हम यहाँ पे फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए हम यहाँ पर लेयर्स को क्रिएट कर रहे हैं। तो ऐसे आप लेयर्स को क्रिएट करेंगे फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए, और इसके अंदर गैप भी आप इसके अंदर रखेंगे। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं इसके अंदर गैप रखा हुआ है, तो ऐसे गैप देना है इसके अंदर। अगर आप ज़्यादा क्लोज बनाएंगे तो लेयर्स बहुत ज़्यादा पास में होने की वजह से अच्छे से विजिबल नहीं हो पाएगी, तो इस वजह से आप थोड़ा सा गैप रखेंगे और फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए आप लेयर्स को बनाएंगे। और जब भी आप लेयर को क्रिएट करते हैं तो सबसे पहले आप अच्छे से क्रिम्पिंग कर लें। क्रिम्पिंग करने के बाद जैसे हमने वन ट्विस्ट किया हुआ है तो वन ट्विस्ट करने के बाद ही आप इजीली लेयर को बना पाते हैं। अगर आप ज़्यादा ट्विस्ट कर देंगे तो जब आप लेयर निकालने जाएंगे तो आपका आपके लेयर के साथ और भी ज़्यादा एक्स्ट्रा हेयर आ जाएंगे, तो इसलिए वन ट्विस्ट ही करना है। और उसके बाद से लेयर को सेट करने के लिए आप स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करेंगे। मैं जो स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ ये शॉशको कंपनी का टाफ्ट हेयर स्प्रे है, फाइव नंबर होल्ड, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। स्ट्रॉन्ग ही हेयर स्प्रे यूज़ करना है, यहाँ पे आप कोई नॉर्मल हेयर स्प्रे यूज़ नहीं करना है। और उसके बाद से हम दूसरे सेक्शन में आते हैं। सेम अच्छे से कोम करना है। कोम बहुत ज़रूरी होता है, जब आप अच्छे से कोम करके टेंगल फ्री कर देते हैं हेयर को तो लेयर बनाने में बहुत ही ईजी हो जाता है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि सिंगल ट्विस्ट करना है, अभी हमने एक ही ट्विस्ट किया है। ट्विस्ट करने के बाद फिंगर टिप का इस्तेमाल कर रहे हैं और हम यहाँ पर लेयर्स को क्रिएट कर रहे हैं। और लेयर्स को क्रिएट करते समय हमने ये ध्यान रखना है कि जो आपने लेयर्स बनाया हुआ है उसके अंदर डिस्टेंस होना चाहिए, थोड़ा सा गैप होना चाहिए। अगर पास पास में होंगे लेयर्स तो आपस में मर्ज हो जाएंगे, दिखाई नहीं देगा अच्छे से, समझ नहीं आएगा आपने लेयर्स कैसे बनाया है। तो इसी वजह से आप थोड़ा सा डिस्टेंस दें, जिसकी वजह से लेयर्स जो है प्रॉपर विजिबल हो, दिखाई दे। और जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं हमने लेयर्स बना लिया। उसके बाद से इसको जस्ट हमने होल्ड करने के लिए नीचे हमने जूड़ा पिन का इस्तेमाल किया हुआ। उसके बाद से हम यहाँ पे स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ कर रहे हैं ताकि जो हमने लेयर्स बनाए वो अच्छे से फिक्स हो जाए। सेट करने के बाद आप उसको जूड़ा पिन से अच्छे से पिन कर देंगे। और उसके बाद से हम फ्रंट की तरफ आते हैं। तो फ्रंट में हमने अच्छे से कोम किया है, साइड सेक्शन में अच्छे से कोम करने के बाद हमने स्टील के सेक्शन क्लिप लगाया हुआ और उसके बाद से हम यहाँ पे लाइंस को दोबारा से क्रिएट कर रहे हैं। तो ऐसे करना है। जब आपको लगता है सेक्शन आपका बड़ा है तो उसके बाद से आप एक और सेक्शन क्लिप यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने जैसे बैक में लेयर्स क्रिएट किया हुआ था, ठीक वैसे ही हम यहाँ पे फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए फ्रंट में भी लेयर्स को क्रिएट कर रहे हैं, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं। और दोस्तों हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो बेझिझक मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. इस स्क्रीन पे ये नंबर आ रहा है, इसी को आप व्हाट्सअप पे डाल के आप मेरे को व्हाट्सअप करके भी हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने लाइंस को क्रिएट कर दिया। अब उसको फिक्स करने के लिए हम स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करें जैसे कि आप, आप देख पा रहे हैं स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे ज़्यादा ज़्यादा अगर आप यूज़ करेंगे तो वहाँ ज़्यादा पैची हो जाएगा। तो आप स्प्रे को थोड़ा सा दूर रख के आप उसको स्प्रे कर सकते हैं। अभी आप देख पा रहे हैं स्टील की सेक्शन क्लिप जो हमने लगाया हुआ था उसको रिमूव कर दिया, हमने निकाल दिया। निकालने के बाद जो अब हमारा हेयर है उसको ट्विस्ट किया है। सिंगल ट्विस्ट करने के बाद हम पीछे की तरफ ले जाके यहाँ पे स्टील के सेक्शन क्लिप से अभी जस्ट होल्ड कर सकते हैं, या फिर आप जूड़ा पिन के हेल्प से आप उसको होल्ड कर सकते हैं। और लाइंस को दोबारा से उसको कनेक्टिंग करके आप पीछे की तरफ लेके जाएंगे, जैसे आप देख पा रहे हैं जो हमने आगे की तरफ लाइंस बनाया हुआ था ठीक उसी को कनेक्ट करके उसको पीछे की तरफ लेके जाना है साथ के साथ, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं लास्ट तक ये लेयर्स जाएगी, जैसे कि अभी आपने देखा वीडियो के अंदर। ये पीछे की तरफ लेके जाना है और उसके बाद से इसको ही फिक्स कर देंगे स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे से। और दोस्तों स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करना, आप कोई नॉर्मल हेयर स्प्रे यूज़ मत करना। मैं सॉस्को कंपनी का टाफ्ट हेयर स्प्रे यूज़ करता हूँ, फाइव नंबर होल्ड। तो आप कौन सा हेयर स्प्रे यूज़ कर सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएगा। अब हम दूसरी साइड आते हैं तो दूसरी साइड भी हमने अच्छे से कॉम किया है। कॉम करने के बाद हम स्टील की सेक्शन क्लिप लगा रहे हैं और यहाँ पे भी हम लाइंस को क्रिएट कर रहे हैं फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए। तो फिंगर टिप का आप इस्तेमाल करके आप लाइंस बना सकते हैं। उससे पहले आप अच्छे से कोम करेंगे। कोम करने से जो आपके बालों के अंदर टेंगल्स होंगे और जो ज़्यादा फ्रिजी हेयर हो रहे होंगे वो अच्छे से फ्री हो जाएंगे, जिसके बेसिस पे आप अच्छे से लाइंस को क्रिएट कर सकते हैं। और इसको फिक्स करने के लिए स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे ही यूज़ करना है, कोई नॉर्मल हेयर स्प्रे यूज़ नहीं करना है। और आप कौन सा हेयर स्प्रे यूज़ करते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। ऐसे आप फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए कर लेंगे। उसके बाद से पीछे तक हम इस लाइंस को लेके गए हुए हैं। अब पीछे हमने जो पोनी बनाया हुआ था, जो एक्स्ट्रा बाल थे पोनी के साथ अटैच कर दिया हुआ है। उसके बाद से हमने सेक्शन लिया है, इसके अंदर हम बैक कॉम कर रहे हैं। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं अच्छे से हमने बैक कॉम किया है। तो आपने भी ऐसे ही बैक कॉम करना है।
उसके बाद हमने juda net use किया हुआ है, तो juda net के अंदर हमने बॉय पिन लगाया हुआ है और जस्ट हम juda net को बॉय पिन की हेल्प से हम यहाँ पे पिन कर लेंगे। और जो हमने बैक कॉम किया हुआ है juda net के अंदर हम बैक कॉम वाले सेक्शन को इसके अंदर डाल देंगे, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। तो ये जो हमने बैक कॉम किया हुआ था सारे बाल हमने juda net के अंदर डाल दिया हुआ है। अब इसको आप देखेंगे, इसको टू पार्ट को ऐसे करने के बाद आप यहाँ पे ट्विस्ट करेंगे, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं टू पार्ट हमने किया हुआ है और इसको जस्ट ऐसे ही ट्विस्ट करेंगे तो यहाँ पे आप इजीली रोज़ बना पाएंगे, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। ऐसे हमने एक राउंड सेक्शन लेना है और आप यहाँ पे रोज़ बना लेंगे। काफ़ी इजी टेक्निक है दोस्तों, आप इससे आप बिल्कुल इजी वे में हेयर स्टाइल बना सकते हैं, रोज़ बना सकते हैं, जैसे कि आप अभी आपने देखा। तो रोज़ बनाना बहुत ही इजी हो जाएगा, जो अगर आपको यहाँ पे नेट के थ्रू आपने अगर रोज़ बनाया तो। जस्ट आपको क्या करना है, सेक्शन के अंदर अच्छे से बैक कॉम करना है, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं पूरी लेंथ तक बैक कॉम करना है। बैक कॉम करने के बाद आप जो juda net होता है उसके अंदर बॉय पिन लगा लगा के और आप सेक्शन को अच्छे से पिन कर लें। पिन करने के बाद जो juda net है उसके अंदर आप जो बैक कॉम वाला हेयर है उसके अंदर डालेंगे। उसके बाद से उसको स्प्रेड करेंगे, थोड़ा सा फैलाएंगे, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं। और जस्ट जो हमने रोज़ बनाया था उसके साथ ही हम यहाँ पे इसको पिन करेंगे। पिन करने के बाद सबसे पहले आप उसको अच्छे से स्प्रेड कर लें और उसके बाद आप यहाँ पे पिन करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप आप ऐसे ही करेंगे तो ये काफ़ी सुंदर रोज़ बन जाएगा, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। तो हमने सेम ऐसे ही किया हुआ है और ये प्रॉपर जो रोज़ बनाया है हमने juda net की हेल्प से बनाया हुआ है और आप भी बना सकते हैं अगर आपके पास juda net है तो। जैसे मैंने आपको बताया कि बैक कॉम करना है, बैक कॉम करने के बाद juda net को बॉय पिन से पिन करना है। जो आपने बैक कॉम किया हुआ है वो juda net के अंदर डालना है, थोड़ा सा स्प्रेड करना है और जो बीच का जो हमने रोज़ का पार्ट बताया हुआ था उसको टू पार्ट में ऐसे डिवाइड करने के बाद आप उसको एक राउंड लेंगे और ये बीच का पार्ट बन जाएगा। उसके बाद से आप सिंपली जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं ठीक ऐसे करते करते आप साइड में जो रोज़ के साथ में बनाएंगे और उसके बाद से आप इसको पिन कर देंगे, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं हमने इसको पिन किया हुआ है, ठीक ऐसे पिन कर देंगे। तो ये एक और हमारा सेक्शन है, लास्ट का सेक्शन है, तो इसको भी हम स्प्रेड कर रहे हैं और स्प्रेड करने के बाद हम यहाँ पे जूड़ा पिन से पिन करेंगे। तो दोस्तों आपको ये टेक्निक कैसे लगी और अच्छी लगी तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। और दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं यूट्यूब पे हमारी ओनली वीडियोस आते हैं, मगर फेसबुक इंस्टाग्राम पे हमारे हेयर स्टाइलिंग के फ़ोटोज़ क्लासेस की अपडेट आती रहती है, तो आप वहाँ पे ही फॉलो कर सकते हैं। हमारे सेम इसी नाम से MAGIC TECHNIQUES BY CHANDRA PRAKASH PATEL के नाम से फॉलो कर सकते हैं।